दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ home made aloe vera gel. जी हाँ, मार्केट में बहुत सारे aloe vera gel मिलते हैं, बट उसमें आर्टिफिशियल कलर होता है, आर्टिफिशियल फ्रेगरेंस होता है और भी एक्स्ट्रा चीज़ें होती हैं aloe vera gel के साथ। कुछ केमिकल्स भी होते हैं ताकि उन्हें लंबे टाइम तक स्टोर करके रखा जाए। बट दोस्तों, कभी-कभी ये केमिकल हमारे स्किन को नुकसान करता है। प्योर चीज़ें ही हमारे स्किन के लिए फ़ायदेमंद है, तो क्यों ना हम लोग घर में ही aloe vera gel बना लें। जी हाँ दोस्तों, आप देख सकते हो मेरे हाथों में ये aloe vera gel है। ये hundred percent aloe vera gel है। इसमें कोई भी आर्टिफिशियल कलर नहीं है और ना ही कोई आर्टिफिशियल फ्रेगरेंस है। ये आपके स्किन को बहुत प्यारा ग्लो देगा। साथ ही स्किन रिलेटेड प्रॉब्लम है जैसे एक्ने है, पिंपल्स है, झुर्रियाँ हैं, पिगमेंटेशन है और झाइयाँ हैं, इन सारी प्रॉब्लम को दूर करेगा। जी हाँ दोस्तों, अगर आपकी स्किन डार्क हो गई है, टैनिंग के प्रॉब्लम से भी जूझ रहे हो ना, तो आपको इसको ज़रूर ट्राई करना। और ये जो है मानसून चल रहा है, जी हाँ बरसात का मौसम है, उस मौसम में बहुत सारी दाने और फुंसियाँ निकलती हैं हमारे फेस पर। आप देख सकते हो एक दो पिंपल्स मेरे फेस पे भी आ गए हैं। तो मैं ये aloe vera gel regularly follow कर रही हूँ, आपको भी फॉलो करना चाहिए। तो चलो दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आपको बनाना सिखाऊंगी aloe vera gel. बहुत ही ईजी मेथड में बनाना है और सबसे अच्छी बात है इसमें आपके एक भी रुपए नहीं लगने वाले। जी हाँ, बिल्कुल फ्री है ये। बस आपके घर में एलोवेरा प्लांट हो, अगर घर में नहीं तो बगल वाले घर से भी तोड़ के ला सकते हो, बट कोई नहीं, I hope आपको आसानी से मिल जाए क्योंकि हर जगह ही होता है लगभग एलोवेरा का प्लांट। तो चलो हम लोग ये aloe vera gel बनाते हैं। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपको क्या करना है, पहली बार चैनल पर आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बगल में लगी घंटी बजा दो, घंटी के साथ आता है ऑल का बटन से भी क्लिक कर देना ताकि आने वाली वीडियो की सभी नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। और हाँ दोस्तों, वीडियो को पूरा देखिएगा एंड वीडियो को लाइक एंड शेयर करिएगा। तो चलिए दोस्तों, हम लोग ये aloe vera gel बनाते हैं। तो चलो हम लोग बनाते हैं aloe vera gel. Aloe vera gel के लिए हमें एलोवेरा का प्लांट चाहिए। हम लोग घर में बनाने बना रहे हैं तो हमारे घर में ये एलोवेरा का प्लांट है, बहुत सारे थे, दादी ने हटा दिए हैं। तो मुझे एक लीफ चाहिए एलोवेरा की और मैं बहुत ही कम बना के रखना चाहती हूँ, यानी केवल एक हफ्ते के लिए, क्योंकि घर में बना रहे हैं तो ज़्यादा बना के रखेंगे तो ख़राब जल्दी होगा। तो मैं केवल एक हफ्ते के लिए बनाऊंगी, उसके बाद नेक्स्ट वीक फिर से नया बना लेंगे। तो मैं बहुत यहाँ पे काफ़ी मोटी मोटी लीफ है, पर मैं पतली लीफ चुन रही हूँ। ये देखिए कितनी फ्रेश लग रही है ना। और आप देख सकते हो इसके बगल ना कांटे होते हैं, तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले ये कांटे को निकाल देंगे। तो मैंने कांटे निकाल दिए हैं, बिल्कुल फ्रेश है। अब चलो इसको हम लोग अच्छे से धुलकर साफ़ कर लेते हैं और फिर इससे जेल तैयार करते हैं। तो मैंने एलोवेरा की जो लीफ है वो अच्छे से साफ़ कर ली है। अब हम क्या करेंगे, एक्चुअली इसमें जो पतला वाला पार्ट है ना उसमें बहुत कम एलोवेरा है, जेल है, तो मैं इसको काट देती हूँ और मोटे पार्ट से जेल निकाल देती हूँ। इतना ही ज़्यादा इनफ है आ, क्योंकि मेरा कंटेनर ना छोटा है, ये चालीस ग्राम का कंटेनर है, तो आ, इतनी लीफ काफ़ी है। अब मैं इसे अच्छे से आ, जिसका जेल है वो पूरा निकाल लूँगी। दोस्तों आपको बता दूँ कि आ, मैं यहाँ पर एक चम्मच के माध्यम से जेल निकाल रही हूँ और हल्के हल्के खुरुच के निकाल रही हूँ। वो इसलिए निकाल रही हूँ कि हमें ग्राइंडर की ज़रूरत ना पड़े, मिक्सी की ज़रूरत ना पड़े। अगर हम बड़े बड़े पीसेस निकाल लेंगे तो हमें मिक्सी में से ग्राइंड करना पड़ेगा, ठीक है। तो मैं ग्राइंड नहीं करना चाहती हूँ क्योंकि aloe vera gel निकालो, उसको ग्राइंड करो तो बहुत झंझट होता है। इतनी झंझट करेंगे ना तो फिर मज़ा नहीं आएगा बनाने में। कम आसानी से जो बने ना उसमें ज़्यादा मसा मज़ा आता है। तो मैं इसे अच्छे से हल्के हल्के इसका जो जेल है उसको पानी में कन्वर्ट, इसे वाटर फॉर्म में इसे कन्वर्ट करके निकालूंगी। और ये देखिए अच्छे से मैंने सारा जेल निकाल दिया है। दोस्तों जब तक मैं ये लीफ से ये पूरा जेल निकाल रही हूँ तब तक ना आप लोग एलोवेरा के कुछ बेनिफिट जान लीजिए। दोस्तों एलोवेरा में एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज़ होती है। ये हमारे फेस की जो महीन रेखाएं होती हैं, एजिंग की उम्र से पहले जो झुर्रियाँ आ जाती हैं हमारे फेस पे, उन्हें दूर करता है। क्योंकि एलोवेरा है best natural anti ageing product है। तो अगर झुर्रियों से परेशान हो तो आपको aloe vera gel ज़रूर अप्लाई करना चाहिए। साथ ही दोस्तों एलोवेरा में एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ होती है, जिसके वजह से मुहासे हैं, कील हैं, फुंसियाँ हैं, एक्ने हैं, छोटे छोटे जो बहुत सारे दाने हो जाते हैं, मवादी दाने, उन सबको ख़त्म करने में ये हेल्प करती है। जी हाँ दोस्तों, आप इसे अपने फेस पे लगाओगे तो पिंपल्स की प्रॉब्लम दूर हो जाएगी। साथ ही दोस्तों अगर आपके हाथ पैर में बहुत ज़्यादा दाने होते हैं, फुंसियाँ रहती हैं, तो आपको इसे रेगुलर अप्लाई करना चाहिए हाथ पैर में भी, वहाँ के भी जो फुंसियाँ वगैरह हैं वो दूर हो जाएगी। दोस्तों आपको बता दूं एलोवेरा ना बहुत ही अच्छा क्लिंजर है। जो हमारे फेस में गंदगी होती है, जो डेड सेल्स होते हैं, उन्हें रिमूव करने में हमारी बहुत ही हेल्प करता है। तो एज अ क्लिंजर आप इसे यूज करोगे तो आपकी स्किन बहुत ही सॉफ्ट, बहुत ही अच्छी हो जाएगी। और आपको बता दें एलोवेरा बहुत ही अच्छा मॉइस्चराइज़र है, ये हमारे स्किन को नमी देने में बहुत ही हेल्प करता है। दोस्तों मानसून का सीज़न आ, आ चुका है, अभी चिपचिपाहट बहुत फेस में होगी, बहुत नमी होगी और जो गंदगी है बहुत फेस पे चिपक जाती है, तो आप aloe vera gel को यूज करो, सारी गंदगी निकल जाएगी। साथ ही मानसून में कील मुहासे फुंसी होने का डर भी बहुत ज़्यादा होता है, वो सब भी बहुत कम हो जाएगी, क्योंकि एलोवेरा में एंटी माइक्रोबियल प्रॉपर्टीज़ होती है, जिससे कील मुहासे की प्रॉब्लम कम हो जाएगी। जी हाँ दोस्तों, आप इसे ज़रूर ट्राई करना। दोस्तों अगर एलोवेरा को आप रेगुलर अपने फेस पे अप्लाई करते हो तो दाग धब्बे की जो प्रॉब्लम है वो भी दूर हो जाएगी। और साथ में जो धूप से बहुत सारा टैनिंग आ जाता है हमारे फेस में, धूल मिट्टी से, वो टैनिंग भी दूर हो जाएगी। तो दोस्तों ये सारा जेल हमने निकाल लिया है, आप देख सकते हैं। अब हम क्या करेंगे, एक जो मेरी डिब्बी है, जी हाँ कंटेनर, मैं इसमें ये सारा जेल डाल दूँगी। दोस्तों कंटेनर में जेल डालना थोड़ा मुश्किल हो रहा है, तो पहले मैं एक कटोरी में लूँगी, उसके बाद मैं ये सारा जेल मैं इस कंटेनर में डालूँगी। तो दोस्तों मैंने कंटेनर में जेल डाल दिया है। दोस्तों अब मैं इसमें यूज़ करने वाली हूँ दो कैप्सूल vitamin e की। दोस्तों यहाँ पर ये ऑप्शनल है, आप चाहो तो ऐसे भी स्टोर करके रख सकते हो, बट vitamin e ऐड कर दोगे तो जो aloe vera gel के बेनिफिट्स हैं वो और भी बढ़ जाएंगे, क्योंकि vitamin e हमारे स्किन के लिए, हमारे बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है। इसमें भी एंटीसेप्टिक और एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ पाई जाती है, एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज़ पाई जाती है, जो स्किन रिलेटेड प्रॉब्लम को दूर करने में हमारी हेल्प करता है। तो यहाँ पे क्या करेंगे, vitamin e के कैप्सूल है, उसका जो जेल होगा, उस कैप्सूल के अंदर जो ऑयल होता है उसे हम इसमें डाल देंगे। यहाँ पे आप दो से तीन कैप्सूल यूज कर सकते हो। दोस्तों ये जो मेरा कंटेनर है वो 40 ग्राम का है और 40 ग्राम इनफ है एक वीक के लिए। इससे ज़्यादा मैं नहीं बना के रखना चाहती हूँ, क्योंकि इससे ज़्यादा बना के रखेंगे तो ख़राब हो जाएगा। मार्केट का जो aloe vera gel होता है उसमें आ, कुछ केमिकल्स डाले जाते हैं जिससे उनका आ, जो aloe vera gel है वो काफ़ी टाइम तक स्टोर करके रख सकते हैं, बट हम लोग काफ़ी टाइम से स्टोर करके नहीं रख सकते। मैं ये जो aloe vera gel है वो फ्रिज में स्टोर करके रखने वाली हूँ। तो फ्रिज से निकालने के बाद अपने फेस पे अप्लाई करोगे ना, बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा, एकदम ठंडा ठंडा सा फेस फेस पे लगेगा एंड ये काफ़ी बेस्ट होता है। तो आप इसे ज़रूर बनाना। तो दोस्तों मेरा aloe vera gel बनके तैयार है। और आपको दिखा दूँ जो मार्केट का aloe vera gel है, मेरे पास पतंजलि का aloe vera gel है। आप देख सकते हो कि इसका कलर और मेरे aloe vera gel का कलर अलग है। दोस्तों जो भी मार्केट में aloe vera gel मिलता है ज़्यादातर उसमें केमिकल वाले कलर होते हैं, आर्टिफिशियल कलर होते हैं एंड आर्टिफिशियल फ्रेगरेंस होती है जो हमारे स्किन को नुकसान कर सकती है। एंड केमिकल हमें अपने फेस पे अप्लाई भी नहीं करना चाहिए, प्योर चीज़ों को अप्लाई करेंगे तो ज़्यादा बेस्ट होगा। तो अब ये जो मेरा aloe vera gel है हंड्रेड परसेंट प्योर है, इसमें कोई भी केमिकल नहीं है। दोस्तों इस तरह आप aloe vera aloe vera gel बना के रख सकते हो और इसे अपने फेस पे अप्लाई भी कर सकते हो। तो चलो दोस्तों मैं इसे फेस पे अप्लाई करके भी आपको दिखाती हूँ। तो यहाँ पे जो मेरा फेस है पूरी तरह से क्लीन है और मैं इसे अप्लाई करने वाली हूँ। जैसे हम aloe vera gel अप्लाई करते हैं बिल्कुल वैसा ही aloe vera gel अप्लाई करेंगे। दोस्तों आप इसे दिन में दो बार लगा सकते हो। सुबह के टाइम जब अपना फेस वॉश करो, आप नहा लो, उसके बाद इसे अप्लाई कर सकते हो, लेकिन रात के टाइम इसे ज़रूर से ज़रूर अप्लाई करो as a night cream, as a night serum की तरह। दोस्तों रात में अप्लाई करेंगे उसका ये बेनिफिट्स है कि हम सारा दिन हम जैसे जगते रहते हैं, काम करते रहते हैं और रात में हम थक के सो जाते हैं, बट हमारी जो स्किन है वो अपना वर्क करती रहती है, जो हमारी कोशिकाएं हैं वो अपना काम करती रहती है, जो हमारे स्किन में टूट फूट होती है, जो गड़बड़ी होती है, जो बैक्टीरियाज हैं उनको ख़त्म करने का काम रात में होता है। हम सो जाते हैं पर हमारा हमारा जो शरीर है वो अपना काम करता रहता है। तो रात में अगर आप कोई भी फेस पैक लगाते हैं, कोई भी जेल लगाते हैं या कोई भी स्किन केयर प्रोडक्ट को लगाते हैं तो ज़्यादा बेनिफिशियल होता है। आपको इसे अप्लाई करना है, उसके बाद अपने फेस को वॉश नहीं करना है। मैंने इसे अच्छी तरह से अपने फेस पे अप्लाई कर लिया है। तो देखा ना दोस्तों कितना इजी है इस जेल को बनाना, कुछ भी नहीं करना है, बस आपको पास होने चाहिए vitamin E कैप्सूल और aloe vera gel. दोस्तों यहाँ पे मैंने vitamin E कैप्सूल का इस्तेमाल किया है। अगर आप कैप्सूल का इस्तेमाल नहीं करना चाहते हैं तो आप ऐसे भी aloe vera gel यूज कर सकते हैं, वो काफ़ी इफेक्टिव है। लेकिन vitamin e डालने से इसका जो इसके जो बेनिफिट्स हैं वो थोड़े बढ़ जाते हैं। आप vitamin e की जगह आप डाल सकते हो ऑलिव ऑयल, क्योंकि ऑलिव ऑयल में भी भर भर के vitamin e होता है और vitamin e हमारी स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। दोस्तों इस जेल को आप अपने हेयर पे भी लगा सकते हो, क्योंकि aloe vera gel और vitamin e हमारे हेयर के लिए भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा होता है। दोस्तों DIY aloe vera gel आप ज़रूर बनाना, और हाँ याद रखना केवल एक वीक के लिए बनाना है, उससे ज़्यादा नहीं बनाना, क्योंकि घर का बना है, इसमें कोई केमिकल नहीं है जो इसको ख़राब होने से रोके। तो आप इसे फ्रिज में रखिएगा और एक वीक तक यूज करिएगा। दोस्तों अगर aloe vera gel बनाना नहीं चाहते हैं आप तो आप सीधे प्लांट से जेल निकाल के भी यूज कर सकते हैं, बट उसमें क्या होगा, रोज़ आपको प्लांट काटना पड़ेगा, उसे साफ़ करना पड़ेगा, उसके बाद अप्लाई करोगे, वो थोड़ा सा झंझटी हो जाता है। लेकिन रात के टाइम इसको ज़्यादा यूज करोगे तो ये आपके लिए ज़्यादा अच्छा होगा। जी हाँ दोस्तों, दिन में भी आप इसको यूज कर सकते हो, लेकिन रात के टाइम यूज करोगे तो ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि रात के टाइम हम सो जाते हैं पर हमारी कोशिकाएँ हैं वो अपना वर्क करती रहती हैं, यानी रात में जो हमारी स्किन की टूट फूट है ना वो कवर होती है, रिपेयर होती है। तो रात में ही इसको इस्तेमाल करिए और आप इसे as a night cream, night serum की तरह यूज कर सकते हैं। आप देख सकते हो मैंने इसे अप्लाई कर दिया क्योंकि रात का टाइम है, अब मैं जा रही हूँ सोने, तो उससे पहले मैंने इसे अपने फेस पर अप्लाई कर लिया। अब मैं इसे बिल्कुल भी वॉश नहीं करूँगी। सुबह के टाइम जब ब्रश वगैरह करते हैं तभी हम मैं आप पानी अपने फेस पर लगाने वाली हूँ। रात भर के लिए छोड़ दूँगी, जिससे मेरी स्किन रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम है वो दूर हो जाएगी। आप देख सकते हो इस वक्त मेरे फेस पर पिंपल्स आ गए क्योंकि बारिश का मौसम है और मेरे फेस पर तो हर पंद्रह दिन में पिंपल्स आते ही रहते हैं। कुछ होता है जेनेटिक तो ये आना ही आना है, तो उससे कोई टेंशन लेने की बात नहीं है। अगर बहुत ज़्यादा पिंपल्स हैं तब टेंशन लेने की बात होती है। तो ये जो aloe vera gel है मेरी बहुत मदद कर रहा है, जो पिंपल्स हैं वो काफ़ी हद तक कम हो गए हैं। तो आप इसे ज़रूर ट्राई करना एंड ट्राई करने के बाद अपना अनुभव मेरे साथ कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर शेयर करना। और हाँ दोस्तों, पहली बार चैनल पर आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बगल में लगी घंटी बजा दो, घंटी के साथ आता है ऑल का बटन, उसे जरूर क्लिक कर दें, क्योंकि ऑल का बटन आप क्लिक नहीं करोगे तो वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक नहीं पहुंचेगी। मैं इसी तरह के यूजफुल वीडियोस आप लोग के साथ शेयर करती रहती हूँ। दोस्तों अगर आपने पहले से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर रखा है तो thank you So much. Please comments करके मुझे ज़रूर बताना कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। एंड हाँ दोस्तों, आपका जो कमेंट्स है मुझे मोटिवेट करता है। एंड कमेंट्स में अगर आप चाहते हैं मैं किसी टॉपिक पे आप लोग के साथ वीडियो ज़रूर शेयर करूं तो मुझे कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। मैं नेक्स्ट वीडियो कोशिश करूँगी कि आपके टॉपिक पे शेयर करूँ। दोस्तों वीडियो को लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल मत भूलना। और हाँ दोस्तों, फिलहाल मुझे इस वीडियो में आज्ञा दीजिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। एंड हाँ दोस्तों, घर पे रहिएगा, सुरक्षित रहिएगा और अपना ख्याल रखिएगा। Bye bye, take care.